नमस्ते फ्रेंड्स, तो देखिए आज मार्केट में क्या होने वाला है। सुबह सुबह हम लोगों को हो गया प्रॉफिट, तो अब क्या करना है। देखिए अभी क्या है, सुबह हम लोग यहाँ पे एक मतलब ये रेंज को जब चल रहा था, ये रेंज में हम लोग बाई कर लिए थे, ठीक है। मेरे को लग रहा था कि सिक्स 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 तक जाने का संभावना बन सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे बाई कर लिया और यहाँ से यहाँ तक का सफ़र हम लोगों का अच्छा खासा प्रॉफिट भी मिल गया। उसके बाद देखिए, उसके बाद मैंने ट्रेड एक किया, लेकिन वो ट्रेड बहुत ही छोटा था, ठीक है। जब ये आ रहा था तो जब इसको तोड़ा तब यहाँ से यहाँ तक का सफ़र हम लोग यहाँ पे एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिख रहा था, तो उसमें हमने बुक कर लिया। उसके बाद मैंने एक भी ट्रेड नहीं लिया। क्यों पता है? देखिए आज मार्केट जो सिनारियो है, इस सिनारियो को आपको देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे आप लोग एक ट्रेंड लाइन बना लीजिए, तो इस ट्रेंड लाइन को पहले ब्रेक करने दीजिए, ब्रेक करने के बाद सस्टेन करने होने दीजिए, उसके बाद कुछ करना। क्योंकि देखिए बार बार क्या होगा, ये जो लेवल है, ये आज, आज का जो हाई है, आज का हाई इसके लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन सकता है, ठीक है। ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तो यहाँ से ज़्यादा उठने का संभावना है, उससे पहले नहीं, ठीक है। और नीचे की तरफ एक लो लगा हुआ है, मतलब क्या forty nine thousand six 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 का लेवल, ये लेवल स्ट्रॉन्ग मतलब सपोर्ट की तरह काम कर सकते हैं। तो ये सपोर्ट भी ब्रेक किया तो forty nine thousand five double two और forty nine thousand four forty four यहाँ तक आने का संभावना बन सकते हैं, तो इसके लिए तैयार रहना। तो पहले इस लेवल को ब्रेक करने दीजिए, उसके बाद ही ये सब आ, सोचना, उससे पहले नहीं, ठीक है ना। इस लेवल को पहले ब्रेक करने दीजिए और आज उतना ज़्यादा ट्रेड मत कीजिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड करेंगे तो आज क्या होगा, पूरा के पूरा पैसे आपको डूब जाएगा, ठीक है। ये आपको देखना है। यहाँ पे देखेंगे कितना वोलेटिलिटी आज है। इस वोलेटिलिटी में आपको आ, मतलब प्राइस एक्शन के ऊपर बहुत ही अच्छा पकड़ है, तभी कुछ आप लोग प्रॉफिट कर पाएंगे। मैंने भी यहाँ पे क्या किया, जहाँ दो ट्रेड में अच्छा खासा प्रॉफिट बन गया है, उस प्रॉफिट को पहले रखना चाहिए, ठीक है। आज एक्सपायरी मतलब ये नहीं, मतलब मेरा जो पहले वाला एक्सपायरी था वो इस चक्कर में ही मेरा क्या हुआ था, जो अच्छा खासा प्रॉफिट है सिर्फ और सिर्फ एक लाख बनाने के चक्कर में मेरा वो लॉस में चला गया, पचास साठ हजार रुपया लॉस में चला गया। तो उस चक्कर में देखिए मत पड़िए, मैं बार बार बताता हूँ, जो प्रॉफिट हुआ है उस प्रॉफिट को रिस्पेक्ट कीजिए तो प्रॉफिट आपके पास रह जाएगा, ठीक है। मैं भी कभी कभी गलती कर लेता हूँ, लेकिन उससे क्या हो क्या है, मैं सीखता भी हूँ। तो ये भी एक मतलब हो सकता है इस लेवल का। तो ये देखिए एक ट्रायंगल पैटर्न बना रहा है, तो यहाँ पे ऊपर पे जाएगा तो फिर से यहाँ तक का सफ़र बन सकता है, और नीचे में आएगा तो फिर से यहाँ तक का सफ़र बन सकता है, ठीक है। तो इसके लिए तैयार रहना। और आज निफ्टी का भी एक्सपायरी है, तो एक साथ दोनों का एक्सपायरी है, तो दोनों का एक्सपायरी एक्सपायरी मत खेलिए, तो उससे क्या होगा, आपको फ़ायदा कुछ नहीं होगा। आप एक्सपायरी एक्सपायरी खेलेंगे तो पूरा के पूरा जो ट्रेड है आपको मतलब खत्म हो सकता है। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा रेंज बना रहा है, तो इस रेंज को देखिए, तो इस रेंज का जब भी ब्रेकआउट होगा तो यहाँ से ऊपर जाने का कोशिश चलेगा। देखिए 24,188 इस लेवल को ब्रेकआउट किया तो जा सकते हैं 24,222, उसके बाद जो होगा 24,000, देखिए ये लेवल आएगा, ठीक है, 288 ये लेवल आएगा, ठीक है। तो इसके लिए तैयार रहना, ये सब लेवल आ सकते हैं। और नीचे की तरफ आया तो 23,888, मैंने कल भी बताया था और आज भी एक ही चीज़ बताऊंगा कि 23,888 तक आ सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए तैयार रहना। और क्या बताऊं कि मार्केट को देखते रहिए, सीखते रहिए और मार्केट के साथ जुड़े रहिए, तभी कुछ प्रॉफिट बनेगा। और लेकिन ठीक ठाक जगह में आप लोग ट्रेड कीजिए। तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर दबा देना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।